बहुत समय पहले की बात है, एक बुद्धिमान राजा था जो एक समृद्ध राज्य पर शासन करता था। एक दिन एक छोटी गौरैया उड़कर राजा के महल में आ गई और जोर जोर से चहचहाने लगी। पहरेदारों ने उसे भगाने की कोशिश की, लेकिन गौरैया बार बार लौटती रही और काफी शोर मचाने लगी। उसकी जिद देखकर राजा ने आदेश दिया कि गौरैया को उसके पास लाया जाए। राजा ने पूछा,
तुम बार बार क्यों लौट आती हो, छोटी चिड़िया?
गौरैया ने सबको हैरान करते हुए कहा,
हे बुद्धिमान राजा, मैंने आपके बगीचे के एक पेड़ पर अपना घोंसला बनाया है और हर दिन एक शरारती बिल्ली आकर मेरा घर नष्ट कर देती है। मेरे पास रहने की कोई जगह नहीं है और मैं न्याय की तलाश में आए।
राजा गौरैया की समस्या सुनकर भावुक हो गया और उसने अपने पहरेदारों से कहा कि वे उस पेड़ को ढूंढें। जब वे पेड़ तक पहुंचे तो राजा ने आदेश दिया कि बिल्ली को उस पेड़ से दूर रखा जाए। जल्दी ही गौरैया का घोंसला सुरक्षित हो गया और चिड़िया खुशी खुशी अपने पेड़ पर लौट आई। गौरैया ने राजा का धन्यवाद किया और कहा,
आपने मुझे सिखाया कि चाहे कोई कितना भी छोटा या तुच्छ क्यों न हो, न्याय सभी के लिए है।
राजा मुस्कुराया और कहा,
न्याय और दया सभी को दिखानी चाहिए, चाहे वे कितने भी बड़े या छोटे हों।
उस दिन के बाद से राजा अपनी बुद्धिमानी के साथ साथ अपनी दयालुता और सभी जीवों के प्रति न्यायप्रियता के लिए भी प्रसिद्ध हो गया।